सल्मान खान ने जब देर रात घुमाया गोविंदा को फोन, बोले चीची भाई वो फिल्म छोड़ दो और मुझे, फिर से संबर गया करियर, सल्मान खान इन दिनों अपनी फिल्म टाइगर तीन फीट को लेकर सुर्खियों में है, फिल्म जल्द 200 करोड के कलब में शामिल हो सल्मान आज बॉलिवूर के भाईजान है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अपने करियर को संबारने के लिए उन्होंने गोविंदा से एक बड़ी फिल्म मांग ली थी, ये सुनने में भले थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन ये सच है, इस बात का खुलासा खुद पर उन्होंने भाईजान के लिए एक सुपर हिट फिल्म छोड़ दी थी, क्या था वो किस्सा चलिए आपको बताते हैं, कैसे जुड़वा में हुई सल्मान खान की एंट्री सल्मान खान और गोविंदा दोनों के फैंस ये जानते हैं, कि दोनों कितने अच्छे दोस्त हैं गोविंदा कई बार ये कह चुके हैं, कि सल्मान ने कैसे फिल्म पार्टनर में उनकी एंट्री दिलाई और उनके डूपते करियर को बचाया जब वह फिल्मों में लोटे तो सल्मान खान ही उनके साथ खड़े थे बॉलिवड हंगामा के साथ एक इंटर्व्यू में गोविंदा ने खुलासा किया, कि 1997 में आई सुपर हिट फिल्म जुडवा में कैसे सल्मान खान की इस फिल्म एंट्री हुई, रात में 2-3 बजे किया था फोन गोविंदा ने कहा, मैं उस समय अपने गेम के टॉप पर था जब बनारसी बाबु नाम की फिल्म की शूटिंग चल रही थी, मैं उस समय जुडवा पर भी काम कर रहा था, जब जुडवा की शूटिंग चल रही थी तब एक रात करीब 2-3 बजे सल्मान खान ने मुझे फोन किया और मुझसे पूछा चीची भया, आप कितनी हिट फिल ले और फिल्म मुझे दे दे, आपको मुझे फिल्म का डायरेक्टर भी देना होगा, फिल्म के निर्माता भी वही होंगे साजिद नाडियारवाला, इसलिए जो फिल्म पहले ही फ्लोर पर जा चुकी थी, उसे वही रोक दिया गया और सल्मान ने प्रोजेक्ट अपने जिसने बॉक्स ओफिस पर 24.28 करोड रुपए कमाए थे, फिल्म की कहानी दो जुडवा भाई राजा और प्रेम मलहोत्रा जन्म के समय ही अलग हो जाते हैं, और फिर से मिलने के बाद, वे एक स्थानिय गैंग्स्टर रतनलाल को हराना चाहते हैं, जो मलहोत्रा परिवार को नश्ट करना चाहता है,